Hey guys and welcome back to another video आज में पास एक ऐसा असेसरी है फोटोग्रिफर्स के लिए बहुत इंपोर्टन है and I'm sure after watching this video आप सबसे पहला question आपका जो रहेगा comment section में वो यह होगा कि यह हम कहां से पचेश कर सकते हैं इसका price क्या है because अभी मैंने इसको 4-5 दिन daily use कर रहा है Lightroom में editing के लिए and trust me अब मैं इसके बिना Lightroom में editing इतना easily और इतना fast नहीं कर पाऊँगा so मैं इसके बारे में आपको पूरी details पताऊँगा how this works, क्या चीज है, कैसा दिखता है क्या क्या चीज़ें आप Lightroom में कर सकते हो तो सबसे बहले एक इसकी quick unboxing करते है let's see इस box की अंदर क्या है and how does this editing console actually looks like तो यह है loop deck plus इसका फिजिकल अपेरेंस आप यहां पे देख सकते हो इसका जो main use है वो आप जैसे यहां diles देख सकते हो कुछ-कुछ mentioned है, मैं अभी detail में आपको इसके बार में बताऊँगा तो basically यह use होता है lightroom में editing के लिए और starting में lightroom था and then काफी softwares इन्होंने add करते गए लोग editing के list में so अभी जो भी list है softwares की जो इस support करता है यहां पे आप देख सकते हो Photoshop, Adobe Premiere Pro इस तरह के softwares आप इस console को use करके control कर सकते हो तो अब अगर मैं इसके build quality की बात करूँ so it is made of hard plastic बट जो इसके dials and controls है वो काफी durable मेरे को जैसा लगा काफी durable है and easy to use है जादा आपको fidgety नहीं लगेंगे and especially जो dials हैं वो काफी smooth है so मेरे को use करने में काफी easy रहा था अब इससे पहले कि मैं और बात करूँ इसके बार में और आप यह सोचते दो कि इसका actual use क्या है lightroom में तो हम चलते है lightroom में and वहाँ पे मैं आपको एक-एक जो इसका button या dials आपको देख रहे है उसका use practical क्या है वो दिखाता हूँ तो अभी मैं loop deck में connected हूँ and यहाँ पे as you can see here's the loop deck, यह है मेरा laptop and यह जो loop deck connected है USB cable से so यह चीज है wireless नहीं है आपको USB से connect करना पड़ेगा but इतना issue नहीं है because मैं obviously desk पे रखके use कर रहा हूँ और इस तरह का setup है वो desk पे ही use होगा start करते है सबसे पहले libraries है तो यहाँ पे आप जो preview देख रहे है मेरी library है lightroom की अब यहाँ पे एक चीज जो आप सबसे पहले जब images select करोगे या sort करोगे तो उसके लिए आप library में आपको जो controllers कुछ use होते हैं loop deck plus में सबसे पहले आप control dial को use करके इस तरह से images को scroll कर सकते हो तो इसको मैं dialer को use करके scroll कर सकता हो अब एक चीज हो गया obviously scrolling the images उसके बाद आता है sorting images आप star rating देते हो आप colors define करते हो आप flag या pick और reject यह जो options होते हैं अगर आप lightroom में already user हो तो यह चीज़ें आपको easily बता होंगी अब आप normally अपने keypad से करते हो या mouse से select करते हो यहाँ पे आप loop deck plus को use करके यहाँ पे यह जो 5 आपको icons देखेंगे shift, control, alt, tab यह वले जो icons हैं यहाँ पे आपको colors और colors में अलग-अलग numbers देखेंगे so basically इनका use है star rating और color rating देने का so by default आप यहाँ पे देखो कि अगर मैं colors प्रेस कर रहा हूं तो यह अलग-लग set color label to green, blue, red इस तरह के options आ रहे हैं अब एक option है आप colors select कर सकते हो अगर आपको star rating देना है यहाँ पे जो icon है इसको आप प्रेस करके अब यहाँ पे जो 5 कीज हैं वो convert हो जाएंगी star rating के लिए तो 1, 2, 3, 4, 5 इसे साब से आप rating यहाँ पे दे सकते हो यह एक option काफी interesting लगा मिरको उसके बाद अगर आपको flag as pick यह flag is reject करना है तो यहाँ पे C1 and C2 के जो keys हैं उसको यह function dedicated है वहाँ से जाके आप pick यहाँ reject कर सकते हो तो यह था sorting जो आप library में करोगे उसके बाद अब हम main use पे आते हैं इस loop deck plus के जो है develop module में जहां भी हम इसको use करेंगे so develop module में चलते हैं let's see कि इसके क्या functions रहते हैं अब develop module में आते ही सबसे पहली चीज जो मैं करता हूँ वो है image को crop या straighten करना उसके लिए आपका ये चो control dial है simply इसको आपको एक बार rotate करना है तो automatically crop mode activate हो जाएगा उसके बाद अगर आप इसी dial को adjust करते हो left या right से तो इस तरह से आप rotate कर सकते हो तो यहां से आप इसका size adjust कर सकते हो so अगर आपको for example इतना size चाहिए अब इसका placement left या right अप या down करना है तो यह जो keys है up down left right इसको use करके आप इसको adjust भी कर सकते हो for example मैंको इतना area चाहिए यहां पर मैं थोड़ा area बढ़ा दूँगा and अगर मैंको angle change करना है मैं इस तरह से left right कर सकता हूँ अब आप यहां देखोगे अगर मैं इस control dial को use करके adjust कर रहा हूँ तो इतना fine adjustment angle का नहीं हो रहा अगर आपको एगदम fine adjustment करना है आप यहां जो FN button है function को press करके आप control dial को adjust करोगे अब आप देखोगे कि काफी minor movements हो रही है तो यह एकदम अच्छी adjustments के लिए आप function plus control dial को use कर सकते हो अब मैं use करूँगा जो हमारा editing का slider होता है जहां पर हम सारे color adjustments और exposure highlight shadow जे सब adjust करते हैं यहां पर इस console में आपको सारे basic category के sliders मिल जाएंगे exposure, contrast, clarity, shadows, highlight सारी चीज़ है तो इसको एक बार use करके देखते हैं कैसे actually work करता है बहुत simple है आपके जो sliders है नाम यहां पर mentioned है आपको इसको simply left या right में आप adjust करोगे यहां पर मैं contrast को adjust कर रहा हूँ so we can see जो contrast वाला slider है वो adjust हो रहा है let's suppose मैं को इतना चाहिए तो यहां पर मैं अपना dial छोड़ दूँगा मैं को और कुछ नहीं करना वो अपने आप वो चीज़ सेट कर देगा so contrast, let's suppose अब मैं highlights को adjust करना चाहरा हूँ so मैं simply slider को move करूँगा अब मेरे को mouse को वो slider पे नहीं लेके जाना जापे highlights और shadows यें कुछ भी option mentioned है और देन उसको adjust करना उससे काफी time save इसमें हो जाता है because सारे sliders और सारे dials आपको यहां पे दिये हुआ है let's suppose आपने एक कुछ slider को move करा है और आपको उसको reset करना है simply आप उस dial को एक बार tap करोगे वो वापस अपने value पे आ जाएगा उसके बाद उपर आपको बहुत सारे icons देखेंगे P1, P2, P3, Till P8 इनका use क्या है आप इनको presets define कर सकते हो इनमे आप सीधा ये button प्रेस करोगे और वो जो preset होगा वो अपने आप apply हो जाएगा इस image में let me show you an example ये P1 है इसमें एक मैंने black and white का preset डाला हुआ है जो मेरा कुछ सालों से काफी favorite है उस पर एक अलग videos वनी होई है आप check कर सकते हो यहाँ पर बहुत simple है HSL को use करना ये 3 buttons दिये हूँ है hue, saturation और luminance के let's suppose मैं को hue पर work करना है मैं hue पर tap करूँगा वहाँ पर light on हो जाएगा अब मैं sliders adjust कर सकता हूँ मेरे सारे जो primary art colors है उसके sliders यहाँ पर दिये हूँ है so आपको simply ये dial adjust करना है तो इस तरह से मैं slider को use करके वो चीज़ अज़स्ट कर सकता हूँ so कोई भी color का hue, saturation और luminance आप simply इन dials और buttons से use कर सकते हो again बहुत time saving है trust me within seconds आप ये चीज़ें change कर सकते हो अगर आप कुछ adjustments कर रहे हो और वहाँ पे आपको undo या redo का option करना है उसके लिए भी dedicated buttons यहाँ पे हैं top left corner में आप सीधा undo और redo कर सकते हो और किसी stage पे अगर आपको image को reset करना है इस सारे adjustments आप function प्लस undo प्रेस कर सकते हो और वो सारी चीज़ें जो image है वो reset to the original stage पहुंच जाएगी आप before and after के key को प्रेस करके इस mode में जा सकते हो जहाँ पे आप before and after देख रहे हो यहाँ पे अगर मैं कुछ भी adjustments कर रहा हूँ तो मेरे को before and after यहाँ पे एक comparison दिखता जाएगा so that मैं उसको अपने before वाली image से अच्छे से compare कर सकता हूँ so c1, c2, c3, c4, c6 so 6 ऐसे buttons हैं जिनको आप customize कर सकते हो कुछ ऐसी चीज़ें जो यहाँ पे आपको लग रहा है कि loop dead plus में नहीं है वो आप उसमें dedicate कर सकते हो let's suppose sharpening या vignetting यह सारी चीज़ें आप किसी भी इन 6 buttons में dedicate कर सकते हो so यह एक में को काफी अच्छा चीज़ लगा कि अगर इसमें कुछ already नहीं भी है so यह एक in a way future proof technology हो गया कि in future अगर कुछ lightroom में update आता है तो इसमें यह firmware upgrade के थूँ वो function भी दे सकते हैं अब आप सोचते होगी कि adjustment brush radial filter यह effects कहां से कर सकते हैं इसमें है या नहीं तो उसके लिए भी L1, L2, L3 buttons हैं यह पर इस पर आप set कर सकते हो आपको adjustment brush चाहिए आपको radial filter चाहिए आपको graduated filter चाहिए तो यह by default इसमें already set है इसको use करके आप sliders use करके वो चीज़ कर सकते हो अब यह एक में को चीज़ लगी जहां पर आपको सिरफ अपना mouse यूज़ करना पड़ेगा पट उसके बाद जो adjustments है वो आप यहां पर पूरे sliders और dials यूज़ कर सकते हो तो ठीक है एक चीज़ हो गया कि इसके features हैं जो हम use कर सकते हैं इसका response time कैसा है सो में को काफी अच्छा response time लगा जैसे ही मैं sliders move कर रहा हूँ उसी time जो भी adjustments हो रही है वो हो रही है इतना कुछ lag नहीं है I think within a fraction of seconds आपको adjustments अमनी screen पर दिख जाती है तो यह एक चीज़ अच्छा है नहीं तो बहुत frustrating हो जाता है कि अगर थोड़ा lag आ रहा है तो आप real time changes नहीं देख पाते जो इसमें नहीं है तो उस हिसाब से मिरको all in all एक light room के लिए ये काफी अच्छा accessory लगा अगर मैं काफी regularly और professionally editing करता हूँ मिरको जैसे मैंने पताया कि अब मैं इससे इतना एक्टिव हो चुका हूँ कि इसके भीना अगर मैं लाप्टॉप में editing करूँगा तो अगर इसमें मैं एक फोटो को दो मिनट में edit कर रहा हूँ वैसे मेरे को तीन या चार मिनट लगेंगे काफी चीजें मेरे सामने डैल्स में हैं तो मेरे को individually माउस से या माउस पैट से जाके sliders को अलग अज़स नहीं करना पड़ेगा मैं directly यहां से कर सकता हूँ अगर आप काफी regularly editing करते हो especially आप अगर professionally कर रहे हो commercial shoots कर रहे हो this would surely save your time trust me because मैंने जैसे पताया कि आप almost half time save कर सकते हो using this console तो हर एक user के लिए यह ना हो because इसका जो cost है obviously थोड़ा उसे साप से रहेगा but अगर आप regularly editing करते हो and it does help you then I would surely recommend this product तो मैं इसको आगे यूस करता रहूँगा editing के जो videos आएंगी Lightroom की तो उसमें मैं यह यूस करूँगा because obviously it helps me a lot save my time and efforts तो यह था इस वीडियो में comment करके अपने में को व्यूस ज़रूर शेर करना आपका Loop Deck Plus के बारे में क्या व्यूस है बाकी डिटेल्स अगर Buy Link या प्राइस की डिटेल्स हैं मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा and हम इसी तरह आगे interesting and informative वीडियो में मिलते रहेंगे तब तक टेक कर और कीप लेकें